मसकर दوشतों मैं हूँ आपका भाई संजीत और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल जे बी के टेक्निकल अगर आप लोग हमारी यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो फिलीज हमारे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें जरूर करें आज हम बात करने वाले हैं अगर आप लोगों के पास इस्टाग्राम है और उसका अगर आप लोग पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप लोग किस तरह से इस्टाग्राम का पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप लोग किस तरह से इस्टाग्राम का पासवर्ड च चैंज कर सकते हैं ठीक है तो आपको सिंपल से कुछ नहीं करना है जैसे ही आपके पास Instagram होगा ना उसको आपको Open कर लेना Open करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में मेरा Profile दिख रहा है ठीक है तो change किस तरह से कर सकते हैं मैं उसी topic के उपर बात करने वाला हूँ यहाँ पे 3. पे आपको touch कर लेना है 3. पे touch करने के बाद setting end पर यहाँ पे setting end परवेशली लिखा हुआ ठीक है तो इस पे आपको उपर मैं touch कर लेना setting end इस पे ठीक है तो यहाँ पे मैं touch कर लेता हूँ, touch करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं accounts का option आ रहा है, उपर में ठीक है, तो accounts के उपर आपको touch कर लेना है, ठीक है, तो touch करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आप देख सकते होंगे, नीचे side थोड़ा सा scroll करना है, व professional details और password का तो password पे आपको touch कर लेना है touch करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ठीक है तो change password मुझे password को change करना है ठीक है तो मैं password को change किस तरह से कर सकता हूँ मैं आज इसी topic कि उपर बात करने वाना हूँ अगर आप लोग अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं कियें तो please subscribe कर दें और वीडियो को share जरूर करें ठीक है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं change password का option मिल रहा है तो change password पर मुझे touch कर लेना है फिर से यहाँ पर जो आपका ID है वो ID खुल के आ जाएगा ठीक है तो मुझे यहाँ पर तीर का option मिल रहा है इस पर आपको touch कर लेना है touch करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक है correct password ठीक है जो आप पुराना password रखे थे वो पुराना password अगर है तो ठीक है नहीं है तो कोई बात नहीं ठीक है तो मैं यहाँ पर अपना password जैसे कि कोई भी डाल देता हूं, ठीक है, तो 1 मिनट, मैं यहाँ पे कोई भी अपना password डाल दिया हूँ, उनके बाद यहाँ पे मैं जो अपना password रखना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं अपने मन से यहाँ पे फिर से एक नया password डाल दे रहा हूं, आप लोग यहाँ पे देख सकते होंगे ठीक है तो मुझे यहाँ पे new password डाल देना है इस तरह से ओके तो password को आपको check कर लेना है सही से ताकि कोई गलती ना हो जाए ठीक है तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं password fill कर दिया हूँ उपर और नीचे में ठीक है उपर में जो आपका current password है वो आपको गलत भी दे सकते हैं उसके नीचे में आपको change password का option मिलेगा तो मैं simple से change password पे touch कर लेता हूँ तो change password पे touch करने के बाद थोड़ा सा आपको wait करना है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं your changing password इस तरह से आपको मिल रहा है वहाँ पे क्योंकि मेरा यह password change हो चुका है ठीक है अगर आप लोग भी इसी तरह से अपने अगर password को change नहीं कर पा रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा watch कीजिये तो वीडियो को देख के और आप लोग आप लोगों को सीख जाना है सीख लेना है आप लोगों को कि आप लोग की इस तरह से अपने इस्टाग्राम का जो password है वो आप change कर सकते हैं ठीक है अगर हमारे वीडियो से कुछ knowledge मिला हो तो फिलिज हमारे इस YouTube चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें सेयर करें मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन दे मातराम